हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल vastu tips Gharelu Upchar में। यदि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।
आज हम बात करेंगे मिथुन वार्षिक राशिफल 2024। मिथुन राशि के लिए कैरियर, व्यापार, प्रेम, शिक्षा और आर्थिक स्थिति कैसी रहेगी। राशिफल आपको जागरूक करने और आपके जीवन में सही राह पर ले जाने के लिए होते हैं। इस तरह 2024 राशिफल आपके साथ आने वाले सभी अवसरों को साझा करने के बारे में है, जो आपको सही दिशा में आगे बढ़ने में मदद करेंगे। ज्योतिषियों के अनुसार हम जो चीज़ें करते हैं वो हमेशा हमारे लक्ष्यों या जीवन में हमारे रिश्तों को प्रभावित नहीं करती है। कभी-कभी ग्रह, राशियों आदि की ऊर्जाएँ हमारे लिए निर्णय लेती हैं। अगर कोई उन फैसलों से अनजान है तो वह जीवन में गलत कदम उठाने के लिए मजबूर हो जाते हैं। कई बार हम किसी खास चीज़ को पूरे दिल से हासिल करने की कोशिश करते हैं, लेकिन आखिर में ऐसा करने में असफल हो जाते हैं। यह या तो आपको कोशिश में कमी के परिणाम हो सकते हैं या ग्रह या राशियों का आप पर प्रभाव हो सकता है। ग्रहों का प्रभाव सभी राशियों के जातकों पर अलग-अलग तरह से दिखाई देता है। किसी पर ग्रहों का प्रभाव अनुकूल होता है तो किसी पर प्रतिकूल, लेकिन ये ग्रह कभी भी किसी भी जातक की राशि पर स्थित नहीं होते। यह समय-समय पर अपनी जगह बदलते रहते हैं। मिथुन राशि के लिए साल 2024 की व्यावसायिक तौर पर शुरुआत औसत रहेगी। नया उद्योग शुरू करने के लिए साल एक आदर्श होगा। mithun rashifal 2024 के अनुसार मिथुन राशि वालों के लिए यह साल सामान्य रहने वाला है। करियर के क्षेत्र में अच्छी सफलता पाने के लिए कड़ी मेहनत करनी होगी, लेकिन आर्थिक मोर्चे पर इस साल आपको कोई बड़ी सौगात मिल सकती है। छात्रों को भी इस साल शुभ समाचार मिल सकते हैं। मिथुन राशि वालों को साल के शुरुआती दिनों में कुछ दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। धैर्य के साथ उन्नति के पथ पर कदम बढ़ाएँ। अगस्त के बाद पदोन्नति, उच्च अधिकारियों से प्रशंसा और उचित स्थान पर स्थानांतरण जैसी सफलता भी मिल सकती है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं मिथुन राशि की 2024 में आर्थिक स्थिति कैसी रहने वाली है। मिथुन वार्षिक राशिफल 2024 के अनुसार अप्रैल 2024 के बाद धन का प्रवाह ज़्यादा खास नहीं रहने की आशंका है, क्योंकि बृहस्पति के बारहवें भाग में बैठे होने के कारण आपके खर्चों में बढ़ोतरी हो सकती है। साथ ही गुरु के दसवें और सातवें भाव के स्वामी होने के कारण इस अवधि में आपकी आय में वृद्धि के साथ साथ आपके खर्चों में भी वृद्धि होगी। 18 जनवरी 2024 से लेकर 11 जून 2024 तक स्थिति अच्छी रहेगी और ऐसे में आपको अच्छी खासी मात्रा में धन की प्राप्ति भी हो सकती है और आप धन की बचत भी कर सकेंगे। वर्ष 2024 के पहले भाग में इन जातकों को आय में वृद्धि के साथ साथ धन की बचत करने के अवसर मिलेंगे। शनि आपके नौवें भाव में मौजूद होंगे, जो कि धन संबंधित मामलों में आपको सकारात्मक परिणाम प्रदान करेंगे, जबकि छाया ग्रह राहु आपके दसवें भाव में और केतु आपके चौथे भाव में बैठे होंगे और यह आय और व्यय के क्षेत्र में मूल्य जुड़े परिणाम प्रदान करेंगे।
मिथुन राशि का 2024 में कारोबार कैसा रहेगा? आपको अपने कार्य में सफलता मिलेगी। आपको अपने व्यापार के लिए भाइयों का पूरा सहयोग मिल सकता है। एकादश भाव पर बृहस्पति और शनि के संयुक्त गोचर प्रभाव के कारण आपको अधिकारियों और वरिष्ठ व्यक्तियों का सहयोग भी प्राप्त हो सकता है। इससे आपकी आमदनी में इजाफा होगा। अप्रैल के बाद आपके गुप्त शत्रु या विरोधी आपके कार्यों को पूरा करने में बाधा उत्पन्न कर सकते हैं। इस समय कोई भी निवेश करने को लेकर जल्दबाजी में कोई निर्णय ना लें। मिथुन राशि के जातकों को 2024 में अपने कैरियर और वित्त में बहुत उतार चढ़ाव का अनुभव हो सकता है। खासकर 30 अप्रैल 2024 के बाद उन्हें अपनी वर्तमान नौकरी या व्यवसाय में चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है, जिससे अनिश्चितता और अस्थिरता का दौर आ सकता है। मिथुन राशि वालों के लिए यह साल बहुत अच्छा साबित होगा। आखिरकार आप एक नई नौकरी पाने के लिए अपने लक्ष्य को प्राप्त कर लेंगे और यह नई शुरुआत विकास और सीखने के कई रोमांचक अवसर भी आपको दे सकती है। जान लेते हैं मिथुन राशि वालों के लिए 2024 में स्वास्थ्य कैसा रहेगा। मिथुन राशि के व्यक्तियों को 2024 में कुछ स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है, विशेष रूप से तनाव और चिंता से संबंधित। वे अपने काम और निजी जीवन से अभिभूत महसूस कर सकते हैं, जो उनके मानसिक और भावात्मक कल्याण को प्रभावित कर सकता है। अच्छा स्वास्थ्य बनाए रखने के लिए मिथुन राशि के व्यक्तियों को नियमित व्यायाम, ध्यान और संतुलित आहार सहित एक स्वस्थ जीवन जीने की शैली को अपनाने की आवश्यकता हो सकती है। यदि वे किसी मानसिक स्वास्थ्य समस्या का अनुभव करते हैं तो उन्हें पेशेवर मदद लेने से भी लाभ हो सकता है। मिथुन प्रेम राशिफल 2024। भविष्यफल 2024 के अनुसार यह साल आपके प्रेम जीवन के लिए खास रहेगा। आप अपने लव पार्टनर के साथ समय का लुत्फ उठा सकते हैं। इस समय आप अपनी लव लाइफ को लेकर काफ़ी प्रसन्न महसूस करेंगे। साल की शुरुआत में आप किसी ऐसे मौके की तलाश में रहेंगे जिसमें आप अपने प्रिय के साथ बैठकर उनसे अपने दिल की बात कह सकें। आप अपने रिश्ते को एक कदम और आगे ले जाने के बारे में सोच सकते हैं। आप अपने लव पार्टनर को अपना जीवन साथी बनाना चाहेंगे। अप्रैल का महीना आपके प्यार के बंधन को और भी ज़्यादा मजबूत करेगा। इस दौरान आप दोनों के प्रेम संबंध में प्रगाढ़ता आएगी। वहीं जो लोग प्यार की तलाश में हैं, उनकी तलाश अगस्त में ख़त्म होगी। इस समय आपकी नई प्रेम कहानी शुरू हो सकती है। हालांकि किसी बात को लेकर प्रेमी से तनाव हो सकता है। जब ऐसा हो तो इसे तूल न दें और स्थिति को नियंत्रण करने का प्रयास करें। अगर किसी तरह की गलतफहमी है तो उसे भी बातचीत के जरिए दूर कर लें। अक्टूबर में हालात फिर से सामान्य हो जाएंगे। इस समय आपके मन को कामुक विचार आ सकते हैं। हालांकि आपको इन विचारों पर नियंत्रण रखना होगा। प्यार मोहब्बत के मामले में घर वालों को आपत्ति हो सकती है, लेकिन बाद में वो आपके रिश्ते के लिए भी मान सकते हैं।
मिथुन 2024 राशिफल शिक्षा के लिए। mithun rashifal 2024 के अनुसार विद्यार्थियों के लिए यह साल अच्छा रहेगा। इस वर्ष छात्रों को परीक्षा में अच्छे अंक प्राप्त हो सकते हैं। पढ़ाई में सफलता के लिए आपका संकल्प मजबूत रहेगा। पढ़ाई में आपकी मेहनत और लगन आपके भविष्य की राह तय करेगी। इस वर्ष आप मानसिक रूप से परिपक्व रहेंगे। शिक्षा के प्रति आपका लगाव देखने लायक रहेगा। शिक्षा के लिए आपको सहपाठियों और शिक्षकों से हर संभव मदद मिल सकती है। अगर आप पढ़ाई के प्रति अपनी मेहनत इसी तरह बनाए रखेंगे तो आप बड़ी से बड़ी परीक्षा में भी सफल हो सकते हैं। जो लोग किसी प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, उन्हें इस वर्ष सफलता मिलने की प्रबल संभावना है। हालांकि इनके लिए छात्रों को कड़ी मेहनत करनी पड़ सकती है। लॉ स्टूडेंट के लिए यह साल अच्छा रहेगा। इस क्षेत्र में आपके लिए काफ़ी संभावना होंगी। हालांकि इनके लिए छात्रों के शिक्षण संस्थान का चयन अच्छा होना चाहिए। आर्ट्स स्ट्रीम के छात्रों को प्रोफेशनल कोर्सेज पर भी ध्यान देना होगा। यदि उच्च शिक्षा के लिए वह किसी प्रतिष्ठित शिक्षण संस्थान का चयन किया जाए तो वह भविष्य को बेहतर बना सकता है। मिथुन 2024 राशिफल वैवाहिक जीवन के लिए। राशिफल 2024 संकेत कर रहा है, इस साल आपका वैवाहिक जीवन सामान्य रहने वाला है। इसमें आपको दिक्कतों का सामना भी करना पड़ सकता है। जीवन साथी के साथ तालमेल की कमी हो सकती है। कई मौकों पर उनसे आपकी बहसबाजी भी संभव है। किसी गलतफहमी के कारण आपको वैवाहिक जीवन संबंध कमजोर हो सकते हैं, इसलिए किसी भी गलतफहमी या शंका को तुरंत दूर कर लें। हालांकि दाम्पत्य जीवन सुखमय रहेगा। जीवन साथी के साथ आपके संबंध अच्छे रहेंगे और आप एक दूसरे की भावनाओं को समझेंगे। इस दौरान आप उनके साथ कहीं घूमने भी जा सकते हैं। कुछ हिल स्टेशन आप दोनों की पसंदीदा जगह होंगे। हर परिस्थिति में आपका जीवन साथी आपकी ढाल बनकर आगे खड़ा रहेगा। आपके सफल प्रयासों में उनका भी योगदान रहेगा। संतान के लिए यह वर्ष बेहतर दिख रहा है। शिक्षा के क्षेत्र में उनका प्रदर्शन सराहनीय रहेगा। उनकी तरक्की आपकी मुस्कान की वजह बनेगी। जनवरी, अप्रैल और अक्टूबर का समय संतान के लिए अनुकूल रहेगा, लेकिन उनके लिए समय थोड़ा कमजोर नजर आ रहा है। इस समय आपको उनकी सेहत का ध्यान रखना होगा। उनकी गतिविधियों पर भी नजर रखें। पढ़ाई के लिए वे विदेश भी जा सकते हैं।
अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए ताकि मैं रोज़ नई नई वीडियो आपके लिए ला सकूं।